तो हेलो, आज मैं ही वीडियो में डाल रहा हूँ, मैं ही सब कुछ वाइस ओर अगरे करूँगा, जिन मैं ने करने वाला उसके पिछी भी एक वजा है, वो वजा मैं बताने की वजा है, आपको दिखाई देता हूँ ये मा, मैं जा रहा हूँ, गेम खेलने के लिए, बाद में मैं पढ़ाई कर लूँगा, ठीक है ना? ओधरे रुक, कहा जा रहा है सले, पढ़ाई वडाई तो कभी करता नहीं है, बेकार मैं बुक्स लेके बैठाया हैं, कब करेगा पढ़ाई? अरे ऐसा क्यों बोल रहे हो, मैं बाद में पढ़ाई कर लूँगा, फिलाहले गेम खेलने दो यार रुक, तेरा गेम तो अभी मैं बयाते हूँ, कब सिप में गेम गेम लगा के बैठाये, गेम में सबको पेन मारते रहते हैं, अब मैं तेरे को पेन मारते हूँ, रुक, रुक अरे बापरे, इससे पहले कि पेन से मेरा सिर्फ फूट जाए, भाग ले बेटा चिन्मे, अईतना तेज भाग के हाथ में ना पाई किसी को भाग ले आप कहां भाग के जाएगा, आप यह ले एरे मा नहीं, तो अब आपको पता चला होगा, तो आज एपक्स गेम के अंदर मैं आपको मिलाने वाला हूँ, अपने दूसरे लेजंड से, सबसे पहले मैं, जिसकी श्टाइल कभी जाती नहीं, किसी को आती नहीं, और मेरे जाती नहीं, एनिमे के सामयाएं अब बना वेपन्स के वहां पेच्पी में खड़ा हूँ और इन्या मी पूरा मस्द आरवर और गन लेकर खड़ा हूँ लेकिन उसके सामने में अपना अइसा शिटाल में खड़ा रहता हूँ यही मेरे अदत है वाईसे मैं इंडास प्लैनेट पे विकाशन के लिए जाने की सोचर हो क्या खाल ले भास यह उआदा मदों ना वाईसे मे इंडास की बढ़ाई बाद में कर ले ना वाईसे मेर को मिले के बहुत гол्य दार ये पताने कवाएगा आप इंडेस को करोगी के सपोर्ट कमेंट में बताओ तो मित्रो ये है जिमराल्टर ये एक रेसलर है ये रेसलर होने के मावजूद ये बॉक्सर वाली पूजिशन में क्यों है भाई आए मैं बजपन से बॉक्सर बनना चाहता था लेकिन पिता जिन्हें जबरदस्ती कुछती बाज बना दिया इसलिए मैं रेसलिंग करता हूँ आएं आएं मतलब मित्रो इससे पहले कि ये हमारी कान खा जाए चलते हैं अगले लेजेंड की तरफ औ हेलो मेरा नाम है लाईफलाइन मैं यहां पर सब के लाईफलाइन बने फिरती हूँ अदे बास यह इससे नाच क्यों रही है बास मत पुछ भाई जब से इसने शोले की बसंती देखिया तब से नाच हे रही है रुख ही नहीं रही, गबर ने इसको नचाया, ये समझ के नाच ही रही है विचारी, आईए चलते हैं, आगले लेजन्ड, पाथफाइंडर की तरफ, मैं कौन हूँ, मैं कहां हूँ, मैं क्या हूँ, एक मिनिट, अहां मेरे को याद है, मैं क्या हूँ बाई, मैं भूल गया य दोस्तों से मुझे मिलवाने के लिए था, हेलो दोस्तो, मेरे डेवलेपर ने मेरे अंदर स्पाइडर मैन के अबिलिटी, फिक्स करके रख्या है, इसलिए मेरे पास वेब तो नहीं है, लेकिन ग्रैपलिंग हूँ है, उससे मैं बंदों को भी खिचके बुलाता हूँ, और कभी कबार दिवार पर भी चड़ जाता हूँ, यही मेरे एक हैबिलिटी है भहिया, और कभी कबार दूसरी दिवार में गाड़के अपने दूसरे लेजंड सात्यों को एक दिवार से दूसरे दिवार पर लगके जाता हूँ, बस यही काम है, और वह इसे ही शॉटगन में लेके जरा इस पर हाथ साफ किया जाए जब तक अब बाट पर अपने हाथ साफ करता है चलिए चलते हैं अपने रेट के पास मैं यह आवाजी सुन-सुन के पागल हो जाओंगी कितनी आवाज यह रही है उस साइंटिस्ट को छोड़ूंगे नहीं मैं खुदी से बात कर रहे हूँ पता नहीं लगता है मैं मेरे को पागल पन का दोरा चड़ गया मैं जारो डॉक्टर के पास मैंडम मैं एक सवाल पूछू पूछू यह नींजा हाथोड़ी की तरह काई को चल रहे हो मैडम आप अरे ओ क्या है ना जब उसने मेरे को बांद के रखा था ना मैं बहुत तीवी पर बहुत जादा नींजा हाथोड़ी देखी थी इसलिए उसी की तरह भगते हूं मेरे को उसी की तरह भगना आता है मैंने बचपन से उसी इंसन को देखा टीवी पर बाकि मेरा इंसन से कोई ज़्यादा लेना देना था ही नहीं बस उसी सैंटिस्ट का दिमाग से देख देख के मेरा सिर पंग गया और इसलिए एक दिन मैं उसको माही पर से मचोड के भाग के आ गई ता मित्रो इससे पहले ये मौतरमा भी अपनी कान शुरू करें चलिए चलते हैं अक्टेन के पास बहगो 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 जलब जल्ली बहगो एमनी मरे पास बहगो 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 पास इसलिए इसलिए भार अगर मुझे यी इसलिए रोकर रखा तो बम इधर भट जाएगा स्टरिय। जल्दे जय को अब यार ओसे अपने गन ऊधर काय से अपने शुर नहीं हो पड़ेगा। चलन इसको अभी धोने चलते हूं मैं जब तक रेट अपनी गन को धोकर अक्टन को मार देती है तब तक अपन अपने नेक्स्ट लेजन फेड की तरफ चलते हैं हाई मैं हूँ फेड मेरी उमर तेज साल की है तो यहां पर सबको अपना परिचाइज देने के लिए आया यह अपने जनम में कुंदली मां बताने के लिए इधर के तरी साधी वादी चल रही क्या क्या बता हूँ यार अकेले जिन्दगी जा रही है उस अन्वन मिस्टिरियस मैंने मेरे भाई को मेरे दोस्त और मेरे पिता को मार दिया अब इधर मैं अकेला बैठ हूँ काश यार इधर ये बॉट्स की जगा इस ब्लेड हन का सर होता तो कितना अच्छा रखता नहीं फेर जब तक अपने पितादी के किलर को ढूंद रहा है तब तक चलते हैं अपने नेक्स्ट लेजन्ड रेवनेट के पास वाई आयू रोने वाई आयू रोने वाई आयू रोने काई को भाग रहा है भाई तू ऺताव यार्ड उस लोबा ने मेरे पीछे अपने कुत्ते चोड दिये वसके बाप को मारा था यही पैसे के इतना तू करना बनता ही है तू उसी का बढ़ना लेने के लिए मेरे पीछे कुट्टे ठोड़ दिये मेरे को भया इंजेक्शन चे बहुत ड़र लगता है मेरे को कुट्टों के इंजेक्शन नहीं लेने मैं इसलिए भाग रहा हूं यहां से भागो रही तो जब तक लोबा के कुट्टे रेवनेट को खाते हैं तब तक अपने जलते अपने नेक्स्ट लेजंड क्रिप्टों के पास अपने हाद जेब से निकाल भाई जेब के अंदर क्या चुपा रहा है बड़े दुखन कहानी है यार एक बार मैं गोपार से मिला था कौन अपना गली का गोपाल क्या अरे नहीं रे गोलमाल का गोपाल तुमको तो पता है होगा गोपाल के आदत अगर कोई उसको उंगली दिखाता है तो क्या करता है वो मेरे को भी बहुत आदत थी सबको उंगली दिखाएं की मैंने उसको भी उंगली दिखाई और उसने मेरे उंगली ही तोड़ दी तब से मैंने किसी को भी उंगली नहीं दिखाई इसी डर में कई क्यों कि वो भी मेरी बच्ची को ची उंगलिया ना तोड़ दे मम्मे मैंने अपने हाथ निकालने आना भाई तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मुद भूलना अगले बार मैं तो नहीं लेकिन चिनमाई जुरूर आएगा इसकी गारेंटी तो मैं साथ दे सकता हूँ रुक चिनमाई के पैंस ही पटाई की थी अब तेरी इस बेलेंस ही पटाई को लोंगी आप तो गया बलड हान लगता अब मेरोको भी मार पड़ेगी भगलो यहां से झाल मेरोको और आएगा झाल मेरोको लोगभी तो भी मार प्रता उ।